Hello aspirants, welcome back to Q Studie official YouTube channel. तो स्वागत है आपका जनरल अवेयरनेस की क्लास में। आज हम करेंगे static GK for HPSCB mains और आज हम पढ़ेंगे मिलिट्री एक्सरसाइजेज, इंडिया की किन किन कंट्रीज़ के साथ कौन कौन सी एक्सरसाइजेज हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। तो फर्स्ट कंट्री जो है हमारे पास वो है जापान। तो जापान के साथ जो इंडिया की एक्सरसाइजेज है वो है सहयोग काइजन, धर्म गार्डियन एंड शिन्यू मैत्री। तो ये तीन एक्सरसाइजेज होती है। एक होती है सहयोग काइजन, धर्म गार्डियन, शिन्यू मैत्री। तो आप मुझे बताओगे ये नेवल एक्सरसाइज है या एयरफोर्स की एक्सरसाइज है या आर्मीज की एक्सरसाइज है? इन तीनों को आप मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर करके बताना। नेक्स्ट है हमारे पास नेपाल। तो नेपाल के साथ जो इंडिया की एक्सरसाइज होती है उसका नाम है सूर्य किरण। नेक्स्ट है हमारे पास म्यांमार। तो म्यांमार के साथ जो एक्सरसाइज होती है वो है इम्बेक्स, इम्बेक्स एक्सरसाइज। नेक्स्ट है हमारे पास सिंगापुर। तो सिंगापुर के साथ जो इंडिया की एक्सरसाइज होती है वो है बोल्ड कुरुक्षेत्र, अग्नि वॉरियर, सिम्बेक्स। ठीक है, bold Kurukshetra, Agni warrior and SIMBEX, ये सिंगापुर के साथ एक्सरसाइजेज हैं इंडिया की। नेक्स्ट है हमारे पास संप्रीति। तो ये बांग्लादेश के साथ होती है संप्रीति एक्सरसाइज इंडिया की। ठीक है, इंडिया और बांग्लादेश के बीच होती है ये Sampriti exercise, military exercise. Next है हमारे पास रशिया। तो रशिया के साथ एक्सरसाइज होती है इंडिया की इंदिरा, इंदिरा, ठीक है, India plus Russia, Indira. Next है हमारे पास मालदीव्स। तो मालदीव्स के साथ एक्सरसाइज होती है इंडिया की क्वेरिन। नेक्स्ट है हमारे पास नोमैडिक एलिफेंट। तो ये एक्सरसाइज है इंडिया और मंगोलिया के बीच, नोमैडिक एलिफेंट। नेक्स्ट है थाईलैंड। तो थाईलैंड के साथ जो एक्सरसाइज होती है इंडिया की वो है मैत्री। तो आपको याद रखना है थाईलैंड के साथ कौन सी एक्सरसाइज होती है, मैत्री। नेक्स्ट है हमारे पास श्रीलंका। तो श्रीलंका के साथ है मित्र शक्ति, मित्र शक्ति एक्सरसाइज है श्रीलंका की इंडिया के साथ। नेक्स्ट है हमारे पास यूके। तो यूके के साथ तीन एक्सरसाइजेज हैं। एक है अजय वॉरियर, ये आर्मी की एक्सरसाइज होती है, ठीक है। इंद्रधनुष, ये एयरफोर्स एक्सरसाइज है, एयर की एक्सरसाइज है। कोंकण, ये नेवल एक्सरसाइज है, ठीक है। तो यूके के साथ तीन एक्सरसाइज है, Ajay warrior, Indradhanush and Konkan. Next है हमारे पास यूएस और यूएई। यूएस और यूएई के बीच जो एक्सरसाइज होती है उसका नाम है नेटिव फरी। नेटिव फरी किस किस के बीच होती है? यूएस एंड यूएई के बीच होती है।
नेक्स्ट है ओमन। तो ओमन के साथ जो इंडिया की एक्सरसाइज है वो है नसीम अल बहर, ये नेवल एक्सरसाइज है। तो ये एक्सरसाइज नेवीज के बीच में होती है, इंडियन नेवीज एंड ओमन की जो नेवीज है उनके बीच होती है नसीम अल बहर। नेक्स्ट है ईस्टर्न बीच, तो ये एक एयर एक्सरसाइज है, एयर फोर्सेस के बीच होती है ओमन एंड इंडिया की। अल नागा, नेक्स्ट है हमारे पास अल नागा, तो इसका आंसर आप मुझे करके बताओगे कि कौन सी एक्सरसाइज है, नेवल है, एयर है या फिर आर्मीज की एक्सरसाइज है ओमन एंड इंडिया के बीच। नेक्स्ट है हमारे पास फ्रांस, तो फ्रांस के साथ तीन एक्सरसाइज है, शक्ति वरुणा गरुड़। शक्ति वरुणा गरुड़, तो ये आपको याद रखना है कि इंडिया और फ्रांस के बीच जो एक्सरसाइज होती है उनका नाम क्या क्या है, शक्ति वरुणा एंड गरुड़। नेक्स्ट है हमारे पास यूएस, तो इंडिया की जो यूएस के साथ एक्सरसाइज होती है वो चार एक्सरसाइज हैं। पहली है वज्र प्रहार, ठीक है, यहाँ आर होगा टी की जगह पे, V A J R A, Vajra Prahar, ठीक है। नेक्स्ट है कोप इंडिया, थर्ड है युद्ध अभ्यास और फोर्थ है टाइगर ट्रम्प। तो कौन कौन सी एक्सरसाइज होगी, वज्र प्रहार, कोप इंडिया, युद्ध अभ्यास एंड टाइगर ट्रम्प। नेक्स्ट है हमारे पास मालाबार, तो एक ट्राइलेटरल एक्सरसाइज है, ये होती है जापान, इंडिया एंड यूएस के बीच, ठीक है, तीनों आर्मीज के बीच ये एक्सरसाइज होती है, मालाबार ट्राइलेटरल एक्सरसाइज है ये। नेक्स्ट है हमारे पास यूएई, तो इंडिया और यूएई के बीच जो एक्सरसाइज होती है वो है डेजर्ट ईगल, ठीक है। जो हमने यूएई एंड यूएसए के बीच पढ़ी, यूएस के बीच पढ़ी, वो थी नेटिव फरी, और यूएई एंड इंडिया के बीच होती है डेजर्ट ईगल, और ये एयरफोर्सेस की एक्सरसाइज है, ठीक है, डेजर्ट ईगल। तो ये थी कुछ आपकी इंपॉर्टेंट मिलिट्री एक्सरसाइजेस, ठीक है, जो इंडिया के साथ होती है कुछ कंट्रीज़ की। तो आई होप आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दीजिएगा एंड जो चैनल पे नए हैं वो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you so much for watching this video.